Cross cultural psychology, cultural aspects of depressive experience and disorder. Cross cultural psychology के एप्लीकेशन में हम ये बात शुरू कर चुके हैं कि जो कल्चर एंड साइकोलॉजी का पर्सपेक्टिव है या साइकोलॉजिकल फिनोमिनन को कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में समझने की अप्रोच है, उसकी एप्लीकेशन किस किस फील्ड में, किस किस शोबे में, साइकोलॉजी के किस किस सेटिंग में यूज़फुल होती है और ज़रूरी होती है। तो हम इसकी जो एप्लीकेशन है वो हेल्थ के हवाले से देख रहे थे और उसमें हमने प्रेवलेंस ऑफ स्किज़ोफ्रेनिया भी देखा, हमने cultural and psychotherapy, competent counsellor भी देखा, हमने डिसेबिलिटी के हवाले से भी देखा। एक बड़ी मेंटल इलनेस जो अक्रॉस द वर्ल्ड पाई जाती है और सेंचुरीज से हिस्टोरिकली भी there is evidence low mood की, तो उसको हम depressive experience and depressive disorder कहते हैं। अब हम ये देखते हैं कि क्या उसके भी कोई कल्चरल एस्पेक्ट्स हैं। डिप्रेसिव डिसऑर्डर या एक्सपीरियंस जो है is one of the leading health and social problems. इसके तीन पहलू हैं, biological, psychological and socio culture and environmental. क्योंकि सोशियो कल्चरल जो है वो आपके इर्द गिर्द के माहौल में रचा बसा होता है और उसके हवाले से डिफ़ाइन होती हैं चीज़ें। तो इसी तरह जो इन्वायरमेंटल है उनके भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि डिप्रेसिव एपिसोड, डिप्रेसिव एक्सपीरियंस और डिप्रेसिव डिसऑर्डर को इन्फ्लुएंस करती हैं। अब कैसे इन्फ्लुएंस करती हैं? इटियोलॉजी। इटियोलॉजी होती है कॉज करना, एग्जासर्बेशन मतलब बढ़ाना, and maintenance of depressive experience and disorder जो है, यानी पहले उसको कॉज करना, फिर उसको बढ़ाना और वो चलता रहे, यानी वो डिप्रेसिव एपिसोड या एक्सपीरियंस जो है वो चलता रहे। इन तीनों में इन तीनों फैक्टर्स का रोल है, बायोलॉजिकल का भी, साइकोलॉजिकल का भी, सोशियो कल्चरल का भी और एनवायरमेंटल का भी। अब इस अंडरस्टैंडिंग की कि हमने कल्चरल एस्पेक्ट समझना है, इसका इम्प्लीकेशन क्या है, इसको क्या फ़ायदा है, क्यों करते हैं। इसकी इम्प्लीकेशन असेसमेंट में भी है कि हमने डिप्रेशन को असेस कैसे करना है, किस तरह डिटरमिन करना है किसी स्केल के ज़रिए या इंटरव्यू के ज़रिए कि इस शख्स को हम डायग्नोज करते हैं।
Depressive Experience या डिसऑर्डर के हवाले से। फिर इसके डायग्नोसिस के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। सो असेसमेंट, डायग्नोसिस, क्लासिफिकेशन के लिए भी कि किस टाइप की ये डिप्रेशन है और वो कहाँ हमारे मैनुअल में फिट होती है। और ज़ाहिर है जब ये चीज़ें होती हैं तो इसकी जो ट्रीटमेंट है उसके ऊपर भी जो कल्चरल एस्पेक्ट है उसका असर होता है। बायोलॉजिकल क्या होता है, उम्र कितनी लंबी पाई आपकी फैमिली में, आपकी क्रॉनिक डिजीज़ आपके अंदर क्या है, टॉक्सिन एक्सपोजर कितना है, यानी जो टॉक्सिक्स है उससे आपका कितना वास्ता पड़ा, आप तक पहुँचे, मेल न्यूट्रिशन, ग़िज़ा की कमी, मेडिकेशंस। तो ये बायोलॉजिकल फैक्टर्स हैं जो डिप्रेशन के डिसऑर्डर को इन्फ्लुएंस करते हैं, उसकी जड़ में होते हैं। साइकोलॉजिकल में आपकी फैमिली हिस्ट्री भी है, लेकिन आपकी आइडेंटिटी कंफ्यूजन एंड कॉन्फ्लिक्ट, खुद को क्या समझ रहे हैं, क्या समझना चाहते हैं, क्या तजाद आपके अंदर चल रहा है, क्या कश्मकश चल रही है, ज़िंदगी में मतलब की तलाश है, लॉस ऑफ मीनिंग है। लर्नड हेल्पलेसनेस ये होता है कि आप बेबसी सीखते हैं क्योंकि आपके कुछ करने से आपके हालात नहीं बदलते। ये हम पहले भी स्टडी कर चुके हैं कि लर्नड हेल्पलेसनेस जो है वो बेबसी की कैफियत होती है जो आप हालात की नाकाबिले कंट्रोल होने की वजह से सीखते हैं। और इसके बारे में सेलिगमन ने कहा कि वो कौमें जिनके हालात ना बदलें वो भी कई दफ़ा लर्नड हेल्पलेसनेस का शिकार हो जाती हैं। तो अगर आप ये एक्सपीरियंस कर रहे हो तो ये चीज़ डिप्रेशन की तरफ लेके जाती है। पावरलेसनेस, मेरा किसी चीज़ पे कोई इख्तियार नहीं है, पावरलेस महसूस करना। सोशियो कल्चरल एंड इन्वायरमेंटल क्या होते हैं? रोल कन्फ्यूजन और कन्फ्लिक्ट है, मैं कौन हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे ये बनना है या वो बनना है। अगर वॉर या नेचुरल डिज़ास्टर हो उसकी वजह से जो लोग उखड़ जाते हैं अपनी जगह से, बिखर जाते हैं, डिस्प्लेस हो जाते हैं। अर्बनाइजेशन एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन होती है, शहर बनते हैं, इंडस्ट्री बनती है, उससे जो तब्दीलियाँ आती हैं वो वो आपके इन्वायरमेंटल एंड सोशियो कल्चरल चीज़ें हैं, वो भी अफेक्ट करती हैं इस बात को। तो हमने मूड को या डिप्रेशन को अकेले नहीं देखना, इस पूरे माहौल और सियाक व सबाक और कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से देखना है। बहुत जल्दी अगर सोशल चेंज आए, कल्चरल डिसइंटीग्रेशन हो, कल्चर की वैल्यूज़, कल्चर की शक्ल इतनी तेज़ी से बिखर रही हो, बदल रही हो, कोलैप्स हो जाए। फिर रेसिज्म एंड सेक्सिज्म है कि अगर आप किसी के जेंडर की वजह से या उसकी नस्ल या रंग की वजह से उसके साथ इम्तियाज़ी सलूक होता है, तो ये सोशो कल्चरल इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं। ज़ाहिर है कल्चर जो है वो जिस तरह रियलिटी को समझते हैं उसमें उनमें फ़र्क होता है। वो उन वो जो मीनिंग असाइन करते हैं किसी चीज़ को, उसके मतलब निकालते हैं, और जिस तरह वो बड़े होते हुए लोगों के साथ रहन सहन सीखते हैं, सोशलाइजेशन पैटर्न्स जो होते हैं, इनमें कल्चर फ़र्क होते हैं। जब इनमें फ़र्क होंगे तो नफ्सियाती बीमारी या साइकोपैथोलॉजी में भी ये फ़र्क जो है वो रिफ्लेक्ट होगा।
ज़ाहिर है फिर Depressive Experience और डिसऑर्डर में भी होगा। एक बड़ा मसला ये है कि जो लफ्ज़ी मतलब है ना, सिमेंटिक कंफ्यूजन है उसमें, जो लफ्ज़ी मतलब है ना डिप्रेशन का, उसमें भी कंफ्यूजन है जिस तरह वो इस्तेमाल हो रहा है। ये एक मूड भी है, ये एक सिंड्रोम भी है, और बहुत से सिंड्रोम्स के डिसऑर्डर को भी या डिजीज़ को भी डिप्रेसिव कहते हैं। एंड ये साथ ही साथ एक और मतलब की तरफ इशारा करता है, जज्बाती तजर्बा, affective experience and social consequences, ठीक, कि समाजी नतीजा क्या निकल रहा है और जज्बाती तजर्बा क्या है। तो ये सारे मतालिब और मफहूम जो है वो डिप्रेशन के लफ्ज़ के साथ जो है वो जुड़े हुए हैं। अब मूड, सिम्टम एंड सिंड्रोम, ये ज़िंदगी के कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए अगर, तो ये जैसे एक्सपीरियंस किए जाते हैं, जैसे लोगों को बताए जाते हैं और जैसे दूसरे इसको रिएक्ट करते हैं, ये मुख्तलिफ लाइफ कॉन्टेक्स्ट में तीनों तरह से ये कल्चर से असर रहे होते हैं। अब जो क्लिनिशियन है वो भी अपनी मतलब और अपनी इंटरप्रिटेशन और अपनी वजाहत जो है वो Depressive Experience और डिसऑर्डर के बारे में अपने जहन में रखते हैं और उसका वो मफहूम बताते भी हैं मरीज़ को, लेकिन वो कल्चर से हटा के बताते हैं। ये एक ख़ास बात है जिसको बहुत चैलेंज किया जा रहा है अब कि डिप्रेशन को भी समझना है तो कल्चर के कॉन्टेक्स्ट में बात करें क्लिनिशियंस जो है, जो थेरेपिस्ट हैं। अब जो नॉर्मल पर्सनैलिटी किस चीज़ को कहा जाता है और हमारी सिचुएशन में क्या-क्या स्ट्रेसर्स हैं, ये कंसिडर अगर क्लिनिशियंस नहीं करेंगे तो उससे हम पूरी तरह इसको नहीं, कल्चरल कॉन्टेक्स्ट को संभाल पाएंगे और हमारी जो ट्रीटमेंट, डायग्नोसिस और असेसमेंट है वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो जाएगी। अब जो हिस्टोरिकल वेस्टर्न पर्सपेक्टिव है उसमें हिपोक्रेट्स ने बहुत पहले बिफोर क्राइस्ट जो है एक टर्म थी melancholy, fear, nervous conduct and sorrow, ये इसके मतलब थे मेलनकली के। क्रिश्चियन चर्च ने इस टर्म को उठाया और ये हिस्ट्री में इसको डिजेक्शन यानी एक बड़ी पुज़मुर्दगी के सेंस में लिया जाता था। सैडनेस है, सुस्ती है, नॉन केयरिंग है, स्लगिशनेस है और मायूसी है, ये सारे इसके मतलब थे। तो एक किताब लिखी थी 1652 में मेलनकोलिया रॉबर्ट बर्टन ने। डिप्रेशन की टर्म सेवनटीन सेंचुरी के बाद शुरू हुई, लेकिन अब मेलनकोली का टर्म जो है वो डीएसएम में फिर आ गया है। कल्चरली लगता है कि मेलनकली से बहुत ज़्यादा इंगेजमेंट रही है वेस्टर्न कल्चर की, वेस्टर्न इंस्टीट्यूशंस की, चर्च की, सोसाइटी की, लिटरेचर की, आर्ट की। ये तीनों पेंटिंग जो है इनका टाइटल है मेलनकली, यानी सैडनेस, यानी सॉरो, यानी डिप्रेशन। अब इसके डायग्नोसिस और साइकेट्रिक क्लासिफिकेशन में भी प्रॉब्लम है, इसीलिए जर्नल ऑफ कल्चरल साइकेट्री ने, ट्रांस कल्चरल साइकेट्री ने ये क्वेश्चन रेज किया, किरमियार इनके एडिटर हैं, फिर ठाकर एंड वार्ड ने भी कहा कि डीएसएम सारी दुनिया के लिए नहीं है, ये यूनिवर्सल नहीं है, क्योंकि बना वेस्टर्न सिम्टम्स में बेस करके है। इन सवालों पे हम आगे चल के भी बात करेंगे, क्योंकि अभी हम इस टॉपिक को लेके चल रहे हैं। डीएसएम जो है वो ह्यूमन प्रॉब्लम्स को इंसान में देखता है। जो लोग साइकेट्रिस्ट के पास आते हैं वो अपने प्रॉब्लम्स उनके जो हैं वो उनकी फैमिली इंटरेक्शन, बिहेवियर, कम्युनिटी और जो सोशल उनके सर्कल हैं, स्फीयर्स हैं, उनमें से जुड़े होते हैं वो प्रॉब्लम। तो वो सिर्फ उसकी ज़ात में किस तरह देखा जा सकता है। कल्चर जो है इस बात को भी एक्सपीरियंस करता है, करता है इन्फ्लुएंस कि आप जाके बता क्या रहे हैं। चाइनीज़ कहते हैं कि मेरा ना कमज़ोरी है, थकन है और सर में दर्द है, होती डिप्रेशन है। होपी इंडियंस जो है वो कहते हैं मेरा दिल टूटा हुआ है, दिल टूट गया है। लैटिनो और मेडिट्रेनियन पेशेंट जो है वो कहता है कि मुझे नर्वसनेस है और हेडेक्स हैं। एशियन और चाइनीज़ पहले ही बताया कि हमारे पट्टे खड़े होते हैं, होती है असल में उसके पीछे डिप्रेशन या एंग्जाइटी है। मिडल ईस्ट में वो कहते हैं कि जी दिल का प्रॉब्लम है। तो जब कल्चर में उसके अल्फाज ही फ़र्क हो गए तो क्लिनिशियन को देखना चाहिए कि ये कह क्या रहा है और हो क्या रहा है। कुछ बातें याद रखने की, डिप्रेसिव डिसऑर्डर की कोई यूनिवर्सल कंसेप्चुअलाइजेशन नहीं है। इसका एक्सपीरियंस, मीनिंग और एक्सप्रेशन जो है वो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में बदलता है। इसके कुछ कल्चर्स में सोमैटिक साइंस यानी जिस्मानी ज़्यादा होते हैं और कुछ में कुछ और ज़्यादा होते हैं। उसके अलावा ये जो वेस्टर्न कल्चर में कहते हैं कि डिप्रेसिव के साथ गिल्ट, ख़ुद को मलामत, suicidal ideation, gestures, existential complaint कि दुनिया क्या है, ज़िंदगी क्या है, मेरा मकसद क्या है, ये नॉन वेस्टर्न कल्चर्स में नहीं पाई जाती डिप्रेशन के साथ। तो आखिरी बातें और याद रखने वाली कि स्टैंडर्ड पर्सनैलिटी कोरिलेट्स डिप्रेशन के, जैसे लो सेल्फ एस्टीम, वो वेस्टर्न में है, ईस्टर्न कल्चर्स में उस तरह नहीं पाई जाते। तो हमें अपनी तमाम जो मुहावरे हैं, तमाम जो ज़बान है लोगों की जज्बाती तकलीफ़ की, डिस्ट्रेस की, साइकोलॉजिकल नफ्सियाती तकलीफ़ की, उसको कल्चर्स के कॉन्टेक्स्ट में समझना है। तो फिर आप क्या करें? We will continue with this topic.